नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है महेचंद्रा, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे धनु राशि का अप्रैल 2024 का संपूर्ण राशिफल, कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से प्रभाव करने वाले हैं, आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाला है। इसी प्रकार इस महीने में सूर्य का जो ग्रहण है वो होने जा रहा है आपके चतुर्थ भाव में। उसी प्रकार बुध जो है वो भी वक्री होने जा रहा है दिनांक 2 तारीख से लेकर 24 तारीख तक। तो उसके भी जो प्रभाव परिणाम होंगे वो किस प्रकार के होंगे, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपने जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी 12 राशियां हैं, इन सभी 12 राशियों का अप्रैल 2024 का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे धनु राशि के बारे में, धनु राशि का अप्रैल का संपूर्ण राशिफल। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि आपकी जो स्वास्थ्य है, मानसिक या फिर शारीरिक, वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो स्वामी है गुरु, जो कि आपके पंचम भाव में भ्रमण कर रहा है, उसी प्रकार आपके राशि का जो षष्ठेश है शुक्र, जो कि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है, और दिनांक 25 तारीख के बाद यह जो शुक्र है वो आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो आपके राशि के लिए गुरु का जो भ्रमण है वो बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल चल रहा है। मतलब जो गुरु है वो मार्गस्थ भी है। उसी प्रकार आपके राशि का जो अष्टमेश है, आपकी राशि का जो षष्ठेश है शुक्र, वो भी आपके पंचम भाव में भ्रमण करने जा रहा है। तो कुल मिला के देखा जाए तो स्वास्थ्य के बारे में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको देखने नहीं मिलेंगे, जो कि बहुत ही अच्छी बात होगी। उसी प्रकार आपके जीवन में कई ऐसी जो बातें हैं, कई ऐसे शुभ परिणाम, शुभ घटनाएं इस महीने में होने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। मतलब किसी, किसी, कोई भी काम के बारे में आप सोच रहे हो या फिर नहीं हो रहा है, तो इस महीने में होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। हालांकि मतलब आपका जो भी, अगर आप कार्य क्षेत्र के बारे में, नौकरी के बारे में सोच रहे हो, विवाह के बारे में सोच रहे हो या फिर किसी अन्य, तो वो जो सभी बातें हैं वो इस महीने में होने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। पंचम भाव में आकर गुरु आपके राशि को ही देख रहा है, तो आपका जो कॉन्फिडेंस, आप, आपका जो एनर्जी लेवल है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। जो भी काम आप करोगे उसमें सक्सेस रेट है वो काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। तो आपके राशि के लिए ये जो संपूर्ण महीना है वो बहुत ही अच्छा जाएगा। किसी भी प्रकार के स्ट्रेस टेंशन देखे नहीं जाएंगे। आपकी जो कार्य ऊर्जा है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो स्वास्थ्य के बारे में कोई प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन देखे नहीं जाएंगे। अब हम चर्चा करेंगे फाइनेंशियल स्टेटस के बारे में कि आपका जो फाइनेंशियल स्टेटस है, आर्थिक स्तर है, वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो धनेश है शनि, जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, मार्गस्थ है। आपके राशि का जो पंचमेश है मंगल, जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, 24 तारीख के बाद यह जो मंगल है वो आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। उसी प्रकार आपके राशि का जो लाभेश है शुक्र, जो कि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है, दिनांक 25 तारीख के बाद यह आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। तो आर्थिक स्तर के मामले में भी अगर देखा जाए तो ये जो संपूर्ण महीना है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा।
इस महीने में आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहोगे। हालांकि आपकी जो राशि है वो हमेशा एक्टिव रहती है, या फिर जो एनर्जी लेवल है आपकी राशि की वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। तो वही जो बात है वो इस महीने में भी देखी जाएगी। और इस महीने में कोई भी का, काम अगर करना हो तो आप पूरे जोश खरोश से करोगे, किसी से नहीं डरोगे, क्योंकि जो काम है वो आपके काफ़ी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। भाग्य का साथ भी काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। तो बिल्कुल भी चिंता न करें। इस महीने में जो बातें हैं जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से होने, उस प्रकार के होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो आर्थिक स्तर के मामले में बिल्कुल चिंता ना करें। अब हम चर्चा करेंगे घर का जो सुख है उसके बारे में, मतलब गृह सौख्य जिसे हम कहते हैं। तो आप देख सकते हो कि आपके चतुर्थ भाव में बहुत सारे जो ग्रह है वो जमा हो चुके हैं। मतलब यहाँ पर आपका जो चतुर्थ भाव है, जो चतुर्थेश है वो पंचम भाव में है और आपके चतुर्थ भाव में रवि जो है भ्रमण कर रहा है। दिनांक चौदह तारीख के बाद ये आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। शुक्र जो है वो आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है। पच्चीस तारीख के बाद ये शुक्र है वो भी आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। देखिए शुक्र का जो भ्रमण चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है, हालांकि शुक्र जो ग्रह है वो आपके राशि के लिए नंबर एक का शुभ फलदायी माना जाता है, लेकिन शुक्र के लिए जो चतुर्थ भाव है वो खुद का भाव होता है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो यह जो शुक्र है वो आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायी माना जाएगा। मतलब घर में, घर के बारे में अगर आप सोच रहे हो, नया घर लेने के बारे में सोच रहे हो, घर को रिनोवेट करने के बारे में सोच रहे हो, नई चीज़ अगर आप लेना चाहते हो तो वो इस महीने में होने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। उसी प्रकार से यहाँ पर <clears throat> एक बात मैं कहना चाहूँगा कि आपके चतुर्थ भाव में जो ग्रहण है वो होने जा रहा है, तो वहां पर थोड़ा आपको सोचना होगा। दिनांक आठ तारीख को जो ग्रहण है वो होने जा रहा है, तो आपके घर के जो पुरुष वर्ग होंगे, मतलब जो मुख्य पुरुष जिसे हम कहते हैं, जिनके आधार पर पूरा घर चलता है, उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार अगर आप खुद हो आपके घर के घर में मेन मेंबर या फिर मुख्य पुरुष जिसे हम कहते हैं, तो आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। बस यही बात है, तो इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। बाकी अगर देखा जाए तो ग्रोथ के जो है हम जो कहते हैं वो काफ़ी अच्छा होगा। और वैसे भी देखा जाए तो आपका मतलब आपकी जो राशि है नॉर्मली घर पर ज़्यादा नहीं टिकती, लेकिन फिर भी घर का जो सुख है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे लव लाइफ के बारे में कि आपकी जो लव लाइफ है वो किस प्रकार की होगी। जैसे कि आपके राशि का जो पंचमेश है मंगल, जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा, पच्चीस तारीख के बाद ये आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। और आपके पंचम भाव में कई सारे जो ग्रह है वह आने वाले हैं, जैसे कि रवि है, शुक्र है, यहाँ पर गुरु हर्षल भी है। तो एक तरह से देखा जाए तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है तो उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, समय आपका काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ भी इस समय मतलब इस महीने में आपको मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है, तो बिल्कुल भी चिंता ना करें। उसी प्रकार <clears throat> जो गर्भवती महिला है उनके लिए भी ये जो संपूर्ण महीना है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन देखने नहीं मिलेंगे। जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए लिए भी ये जो संपूर्ण महीना है शुभ फलदायी साबित होगा। सिर्फ यहाँ पर आपको थोड़ा एफर्ट देना होगा, ऐसा नहीं है कि आप बैठे बैठे आपको जो सक्सेस है वो मिल जाएगा। एफर्ट दीजिए, एफर्ट देने के बाद आप जैसे चाहते हो उस प्रकार के सक्सेस मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे वैवाहिक जीवन के मामले में। तो विवाह सुख के मामले में अगर देखा जाए तो आपके राशि का जो सप्तमेश है बुध, जो कि आपके पंचम भाव में भ्रमण कर रहा है, वक्री होने जा रहा है दिनांक दो तारीख के बाद। ये वक्री होके आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा नौ तारीख से, और चतुर्थ भाव में जाके ये जो बुध है पच्चीस तारीख के बाद मार्गस्थ होने जा रहा है। तो यहाँ पर अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। अगर आप बिजनेस में हो तो आपके जो बिजनेस पार्टनर होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, यह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय जो कि पार्टनरशिप से रिलेटेड है इस महीने में बिल्कुल भी नहीं लेना, आपकी जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। उसी प्रकार यही जो बात है वो आपका कार्य क्षेत्र है उससे भी रिलेट करने वाली ज़्यादा है। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई भी काम करना है तो काफ़ी सोच समझ के काम करना होगा। उसी प्रकार आपके ओहदे से जो नीचे काम करने वाले लोग हैं उनसे थोड़ा बचकर रहना। किसी भी प्रकार के डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई भी बात है तो इनिशिएटिव नहीं लेना, बहुत ही सोच समझ के काम करना। ट्रस्ट वर्दीनेस आपके राशि में थोड़ा ज़्यादा होती है और आपकी जो राशि है दूसरों को मदद करने में सबसे आगे रहती है, तो इसी का थोड़ा बहुत खामियाजा भी आपको भुगतना पड़ सकता है। थोड़ा अलर्ट रहिए। हालांकि जो गुरु है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल है और ये जो महीना जैसे मैं शुरुआत से कह रहा हूँ वो आपके लिए बहुत ही अच्छा है, तो कोई बड़ी दिक्कतों का सामना करना नहीं पड़ेगा। लेकिन ये जो बात मैंने कही वो अगर आप ध्यान में रखो तो कोई बड़ी जो बात है, प्रॉब्लम्स है, वो देखनी नहीं मिलेगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो अब हम चर्चा करेंगे, अब यहाँ पर एक दो तीन बातें जिस पर ध्यान ध्यान दीजिए। जैसे कि मैंने कहा कि चतुर्थ भाव में काफ़ी ज़्यादा ग्रह है वो आ चुके हैं, या फिर चतुर्थ भाव में जो ग्रहण है वो भी होने जा रहा है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात, आपको घर के जो लोग हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा, ये बात जान लेना काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब हम चर्चा करेंगे ग्रह योगों के बारे में। ग्रह योगों के बारे में अगर कहा जाए तो दिनांक तीन तारीख को शुक्र और नेपच्यून की युति होने जा रही है। नेपच्यून जो कि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है, उसके साथ जो शुक्र है वो युति करने जा रहा है। तो थोड़ा सा स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक है। घर के जो महिला वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना होगा। हालांकि यह जो ग्रहों के योगों के जो परिणाम होते हैं वो दो तीन दिनों के लिए होते हैं, लेकिन मिलते जरूर है। इसी प्रकार दिनांक दस तारीख को मंगल और शनि की युति होने जा रही है आपके तृतीय भाव में। अब हालांकि ये जो युति है वो अशुभ फलदायी होती है, लेकिन आपके तृतीय भाव में है, जिसे हम पराक्रम स्थान भी कहते हैं, तो ये जो युति है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ शुभ फलदायी साबित होगी।
जो भी आपको काम करना है वो आप हाथ में ले सकते हो और वो काफ़ी इजीली पूरा होता हुआ नजर आएगा। इस महीने में ये मान के चलिए आप जो भी काम करोगे वो पूरे होंगे, चाहे काम कितना भी कठिन कठिन क्यों ना लगता हो। मतलब शुरुआत में जो भी काम अगर आपको कठिन लगता है तो ज़रूर हाथ में लीजिए, रिस्क लेने रिस्क ले ले सकते हैं, काम आपका हो भी जाएगा। तो बिल्कुल भी चिंता न करें न करें, मतलब पीछे पीछे नहीं रहना। अगर आपको लगता है कि ये काम करना है या फिर ये काम करने में दिक्कतें हैं तो ज़रूर हाथ में लीजिए। इस महीने में भाग्य का साथ आपको काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। उसी प्रकार यहाँ पर सिर्फ एक बात है, आपके जो इन लॉज होंगे, आपके जो भाई बहन होंगे, उनके स्वास्थ्य से रिलेटेड छोटे मोटे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस इस महीने में आ सकते हैं। बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना होगा। उसी प्रकार दिनांक ग्यारह तारीख को रवि और बुध की युति भी होने जा रही है। रवि जो कि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ जो वक्री बुध चलेगा वो युति योग करने जा रहा है। तो यहाँ पर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। बस वैवाहिक जोड़ीदार जो है उनके स्वास्थ्य से रिलेटेड छोटे मोटे प्रॉब्लम देखे जा सकते हैं। उसी प्रकार दिनांक उन्नीस तारीख को मंगल जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है, उसके साथ आपके पंचम भाव का जो गुरु और हर्षल है वह लाभ योग करने जा रहा है। तो महत्वपूर्ण काम इन दिनों में आप हाथ में ले सकते हो और इन दिनों में आपकी जो एनर्जी, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। उसी प्रकार बुध शुक्र की युति भी आपके चतुर्थ भाव में होने जा रही है, जो कि आपके लिए काफी शुभ फलदायी साबित होगी। संपूर्ण महीने में जो भी प्रॉब्लम आप में और आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें देखे जा सकते हैं, वो काफी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो उन्नीस तारीख जो है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगी। तो यहाँ पर दो तीन बातें हैं जिस पर ध्यान रखिए। आपके घर के जो लोग हैं उनके ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। जैसे मैंने कहा कि इस महीने की इस महीने की जो अमावस है उसी दिन ग्रहण भी है, सूर्य ग्रहण, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय घर से लेकर या फिर जो भी बा, बाहर के जो भी क्षेत्र है उससे रिलेटेड बिल्कुल भी नहीं लेना। आपकी जो अंदाज है वो थोड़े चूक सकते हैं। इस प्रकार इस महीने के हिंदू नववर्ष जो आरंभ होने जा रहा है वो दिनांक नौ तारीख को है। रामनवमी जो है वो दिनांक सत्रह तारीख को है और हनुमान जयंती जो है वो पच्चीस तारीख को पूर्णिमा के दिन है। Brahmandsiddhi Astro परिवार की ओर से आप सभी को ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। आपको आज का ये जो वीडियो है वह कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।